जी है नो क्यारे विद्यार्थियो पंजाब स्टेट एड्यूकेशन बोर्ड दी छेवी जमाद दी अंग्रेजी दी किताब माई इंग्लिश कंपेनियन उस्दा लेसन नमबर थ्री दी लेक आफ दी मून अर्थाथ चांत दी चील उस्दी एक्टिविटी नमबर फिफ्टीन जिस्दा सिरलेक है लर्निंग टू राइट अर्थाथ लिखन दा भ्यास वो इस वीडियो उच करन जा रहे हां सो नूटबुक के पैन लेलो ते जड़ी एक्टिविटी टो अड़ेली तियार किती गए अनू तुसी अपनी कॉपी दे उतार लो और बाद विच्चों इस एक्टिविटी नू बिना देखे तुसी पहले याद कर लो ते बिना देखे फिर इनू आपने आप लिखन दा भ जेज्ट वड़िया मेर्दियां काफी सारी एक्सेसाइजीज हल कर देती हैं कि याने वो काम महले चल हुए और तुसी वच जाके छेवी दे स्वाल भी हल कीते हुए देख सकते हो स्वाव शुरू करिए घ़ो बच्यों पहले दिस है कि लेटर लेर्णिंग टू राइट-डा जो सिलेख है कि लेटर राइटिंग पिर चठी की में लिखनी ए So letter IT उन्दी informal, informal हुन्दी ए अपने दोस्तान, मित्रान, रिष्टेदारान, चिठी, उनके इन्फॉर्मल ते दा पुठागेड़ा आजेगा formal, आईये नट आदो दे formal, formal करी हुन्दी ए किसी अफसर नूँ, अपने बॉस नूँ, सरकार नूँ, या किसी सरकारी अदारे नूँ लिखनी हुए, या अपनी कंपनी नूँ किसी नूँ लिखनी हुए, बिसनस पार्टनर नू लिखनी ठीके, किंदे राइटिंग लेटर इस न आठ, चिठी लिखनी भी कला है, इट है, इट है, इट हैसा सेट फॉर्मेट, वधाई एक फॉर्मेट मल की वधा एक फर्मा बनया हुन्दा है, मल की वधाई टांचा बनया होंदा है, बैट मस्ट बी फॉलॉड जेनूगी तुसी वो ते अमल करना है Given below is the format ए फॉर्मेट दिता हो है खबे पासे बच्चों अपना address लिखना है address of the writer जो चठी लिख रहा है उनने अपना address लिख रहना है कारदा नंबर, गड़ी दा नंबर, महले दा नंबर ते जड़ा शेयर है रहा है फिर अगे body of the letter माली उस्तार फिर letter शुरू हो जानी letter दा ट्रचा, letter दा जो सारा विशा वस्तु है, वो जा introduction दे दो माड़ी पहले, हाना फिर main content जड़ी खास मजबून की अगया है, ते conclusion अर्थाद उन्हों मल की वो दी समापती करनी, ठीक है अर्थाद को, फस्ट पैरा contains a short description second पैरा contains a long description third पैरा contains the conclusion at end part तो अर्थाद को में चेनी जमात है, ते यसी चटी-चोटी-चोटी लिखांगे, बाद बड़ी लिखनी ते अखीर विच्च, एनोगे ते subscription, including writer's name यूर्स lovingly लिख दो yours affectionately लिख दो yours sincerely लिख दो दोस्ता देना sincerely बड़्यान उजी लिखनी है, ते lovingly, ते affectionately ते थले अपना आजेगा, ना ठीक है, आओ उन देखिए, एते नहीं सुन जाजिता है भी चिठी दा टांचा किदा होएगा उन activity 15 की गिए राइट a letter to your uncle अपने अंकल जी नो चिठी लिखो उन बच्चा दो खेवी किन्नी मैजदार गाले उन अंकल केड़ा है, एते अंग्रेजी दी मुसीबत हैगी पी अंकल सारे नो अंकल केदेने है पर साढ़े वास्ते अंकल दी बड़ी कैटेगरी है असी मासर केने है ना मैंमा केने हें चाचा केने है, ताया केने है ओफड केने है आणिमने Dos करते में अंकल दी पांजने आने खैर कोई कल नहीं असी राइटा लेटर टो यॉर अंकल असी जले चीठी लिखांगे यसा की लिखांगे सत्कार ययोग पंपघुर जी सत्गार जोग मासर जी सत्गार जोग ताया जी सत्गार जोग चाचा जी सत्गार जोग मामा जी है न परित्थय सी की लिखांगे रिस्पेक्टेड अंकल उन्हाँ पता नहीं है ते चड़ो अंकल जिन्हों जड़े बंदा लिख रहे हैं एक चठी लिखनी है, सो बच्चों मैं ट्वाड़ी सूलत लेई, ट्वाड़े नौलेच वाददा करना ली, मैं ट्वाड़ी दो चठीयां त्यार करती है, तुसी दोनना मुरूड करो, ते दोना तो प्रेड़ना लेके, आइडिया लेके, तुसी अपना भी कोई आइडिया त्यार करन दी, खोशिश करो और जतन करो, ताकि ट्वाड़ा लिखन दा व्यास होए, ट्वाड़ी कलपना नू उडारी मिले, ठीके, आओ देखिए, तो पहली चठीये, इद्दा तुसी लिखे दो, अपना इत्थे कार्दा नंबर, जो भी स्ट्रीट नंबर में लिखे मॉटल डाउन, जलंदर, 13 जुलाई 2021, ठीके, मैं इतने एक टांचा लिखे देता है उपर, ते तुसी कुछ भी लिखे दो, जो अड़ा इलाका है, बढ़ ठंडा है गया, हुश्यारपूर है लुद्याना है गया, अपना करतारपूर साब है गया, अनंदपूर साब है गय फिर, रिस्पेक्टेड अंकल जी, सतकार योग अंकल जी, ठीके, I am writing this letter, मैं एचिठी लिख रही हां, या लिख रही हां, तू थैंग यू, तौडाता अनवाद करन लई, for the lovely birthday gift you have sent me, मलकी, उस प्यारे जनम दिन्दे तोफिली, जो तुसी में नू पेजिया है, You have always told me about the value of education, तुसी हमेशा ही मैंनू विद्या दी कीमत बारे दस्या है, ये मैंनू प्रेडना कर दे रहे हो, कि बैटे पढ़ाई मान लागे करो, homework नेम नाल करो, पढ़ाई नू गंभीरता नाल लगो, education दा बहुत मुर लागा है, तुसी मैंनू हमेशा ये बारे value of education दस् लागे करां, इमान दारी नाल करां, तुसी इस गल्ती लिए हमेशा मैंनू हला शेरी दिनते रहे हो, and अच्छा इते वच्छो इते कॉमा आना सिगा, इते मेरे को फुल स्टॉप लग गया, ये इते कॉमा आएगा, इते मेरे को लोग लग गया, ये फुल स्टॉप नहीं कॉम है, and now you have sent me a copy of English Punjabi Dictionary, published by Punjabi University पट्याडा, वावी वाव, मुरी युनिवस्टी दी छापी होई, अंग्रेजी तो Punjabi Dictionary, तुसी मैंनू पेजी है, ये मेरे ली बड़ी मानवाली का लगी है, ते I have started using it regularly, ते मैं इस Dictionary नू नेम देनाल वरतना शुरू कर देता है, ते इदिनाल मेरी पंजाबी भी निखर दी पही है, ते मेरी अंग्रेजी भी विच्वी सुधार आ रहा है, तो बच्यों है, तुसी मेरे कोल भी है Dictionary है, मैंनू बड़ी पसान दे, ते इस बाहने में तुन्हों कहा देता है, ते जे तुसी कोई Dictionary खीदनी है, ते English to Punjabi, ते पंजाबी उनिविश्टी पट्याडा ने, जे डिक्शनी तुसी ले लोगे बच्यों, थोड़ी की महंगी है, तेंचार सुर रवे दियागी है, जे तुसी अधिक्शनी ले लोगे, तोड़ी कॉलेज तक काम आएगी, तुसी उन छेवी जो ना, सत्मी, अथमी, नौमी, दस्वें, गया नहीं, बार में, कॉलेज तक काम है गिये, मोट्टी डिक्शनी ये, एक को बार बंदा ले लेगे, तो मैं बच्यों हले भी बरता ना, ते मैं अपने कही रिष्टेदारों नो गिफ्ट भी दिती है, मैंनो इन्नी वधिया लगी है, तो मैं इन्नो इन्नो इ पट्याला, पंजाबी युनिस्टी पट्याला दी छापी होई तो सी मिन्नो अंग्रेजी पंजाबी डिक्शनी पेजी है, आई एव स्टार्टेड यूजिं इन्नो इन्नो वरतना शुरू कर देता है, कॉन्वे माई रिगार्ड्स तो आल दी फैमिली मेंबर्स, परवार ते सारे मेंबरानों मेरे वल्लों सत्री कल बुलाओ, एंड अलोट अफ थैंक्स अगेन, ते एक वारी तो अड़ा बहुत बहुत तेहर सारा तनवाद, ठीके, आई बचों चिठी खतम होगी, क्योंगी छेमी कलास दिये ते असी इन्ना की लिखना जादा बड़ा नहीं लि यूर्स अफेक्शनेटली या यूर्स लविंगली करके अपना नाल लिख दो, एते बच्चे होगी एक चिठी, हुन में एक चिठी हो रही है, वो भी तोड़ली क्यार कीती है, ताकि तोड़नू थोड़ा मेटीरियल ज्यादा मिल जाए, तो दूजी चिठी में वही अड् इत्य में लिखे, I am thankful to you, मैं ट्वाड़ा शुकर गुजार हां, for sending a pair of branded running shoes as my birthday present, मैं ट्वाड़ा शुकर गुजार हां, मिन्नू एक ब्रेंड़िड दौड़न वाले जोड़न वाले जुद्यादा, एक जोड़ा मेरे birthday present ते दौर ते पे जनली, ठीके, how can I forget your wise teaching, मैं ट्वा स्यान पाड़ा उपदेश, केड़ा उपदेश, a sound mind in a sound body, ठीके, how can I forget your wise teaching of a sound mind in a sound body, कि तंदुरुस्त शरीर वेचे ही तंदुरुस्त दिमाग हन्दा है, तो अड़ी ऐ दसी गई स्यानी उपदेश में कि मैं पूल सकता हां, कि तुसी हमेशा मैंनू इस गल बारे चेते कर स्यान दे रहे हो, कि खिड़ा में इस हिसा लेना, दौड़ना, पजणा, वर्जिश करनी एवी बहुत दुरूरी है, वो देना च्री भी नरुआ रहे है, ते दमाग भी तेज हुना है, स्वित्य में लिख देता, how can I forget your wise teaching, wise teaching मैंने स्याना, स्यानी सिखलाई, केड़ी of a sound mind in a sound body, I am glad to tell you, मैंनु है तो अनु दस्तन वीच खुशी है, that I have started running regularly, कि मैं हुन नेम देनाल दौड़ना शुरू करतता है, wearing that pair, वो बला जोड़ा पाके, जड़ा जत्याना जोड़ा तो सी हुन पेज़ा है, वो पाके मैं हुन रोज दौड़न जनना, I am confident of improving both my health and studies, ते हुन मैंनु अपने आपते मेरा स्वैप रोजा है, मैंनु confidence है, कि मेरी सेथ भी वदिया हो जाएगी, ते मेरी पढाई भी वदिया हो जाएगी, क्योंकि जदो मेरी सेथ वदिया होएगी, ते मेरा दुमाग दा, focus करन दा, concentrate करन दा, चेता रखन दा जड़ा मादा है, वो भी सारे अनु प्यार पती काहरविच सारे नु प्यार परी सत शिरीय काल, सो देख बच्य मैं इत्थे language वखरी रखी है, उत्थे वखरी रखी है, उत्थे starting भी वखरी लेंगवज रखी है, ते अंत भी वखरा गीता है, तागि तो अनु नमा नमा लिखन दा टांग जड़ा ह है वो समझ आवे ते तोड़ा वधिया अभ्यास हो सके अग्य थल्ले इस तरह लिग रहना है कि यह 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 लविंग ली थल्ले इंदिवर सिंग यह जो टड़ा अपना ना है गाए सो ऐसी प्यारे विद्यारतियो टड़ी एक्टिविटी नंबर 15 ओफ लेसन नंबर 3 सो इसी तरह नेम दे नाल अनुशासन दे नाल लगन दे नाल अपनी पड़ाई करी चलो ते अगले वीडियो तक ली गुड़बाई वाटा सारे हैं दा बहुत बहुत अन्वाद राब राखा थेंक यू वरी मुच